हे गाइस व्हाट्सअप, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel neeraj arora classes। और आज हम लोग फिर से बात करने वाले हैं ऑडिट के एमसीक्यूज़ के बारे में। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपने जो है सारी सारी एमसीक्यूज़ वीडियो जो है प्रॉपरली देखी हैं। इन एमसीक्यू वीडियोस के लिए मैंने एक लिंक भी बना दिया है सारी की सारी वीडियोस के लिए, जो कि आप देख सकते हैं इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। राइट, एडू 91 ऐप मैं उम्मीद करता हूँ आपने डाउनलोड कर ली होगी। वहाँ पे आपको कंप्लीट एमसीक्यूज़ के कोर्स मिल जाएंगे और बहुत सारी चीज़ें और मिल जाएंगी जो आपको आपके सीए की जर्नी में काफ़ी सारी मदद कर सकते हैं। आज आपको मेरा फेस नज़र नहीं आ रहा होगा, आज मैंने सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन रिकॉर्ड करी है। और आपको मैं बता दूँ कि ये एमसीक्यू की सीरीज़ जो है बस अब जल्दी से ऑडिट की एमसीक्यू की सीरीज़ खत्म होने जा रही है। इसके बाद मेरे माइंड में और बहुत सारे प्लान्स हैं आप लोगों के लिए कि क्या क्या हम लोग कर सकते हैं, कैसे हम चीज़ों को जो है आगे बढ़ा सकते हैं। सर ये आठवीं वीडियो है, इफेक्टिवली नौवीं वीडियो है, क्योंकि हमने सर आईसीआई के एमसीक्यूज़ भी जो है वो आ, कर लिए थे, तो नंबर इसका एट है, लेकिन सर अब आठवीं वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा, वो भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। चलिए पहला एमसीक्यू देखते हैं क्या है हमारे पास। Quality control for firms that perform audits and reviews of historical financial information and other assurance and related services require firms to establish policies and procedure for timely completion of the assembly of audit file. तो यहाँ पे यही बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसी के ऊपर क्वेश्चन बनने वाला है, राइट। और यहाँ पे आप देखेंगे कि इसी तरीके से आपको आईसीआई बीट करने की कोशिश करेगा। क्वेश्चन बहुत बड़ा है लेकिन उसमें सिर्फ यही लाइन है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए ठीक है जी, तो ये हमें एस क्यू सी वन जो बताता है कि भाई पॉलिसी प्रोसेस बनाओ, timely completion of the assembly of audit files and appropriate time limit within which the complete in within which to complete the assembly of audit file is। आसान क्वेश्चन है, आप देखिए क्वेश्चन वैसे बड़ा लग रहा है देखने में, लेकिन अगर कोई क्वेश्चन को समझ जाए तो उसे पता है कि इसका आंसर आप लोगों ने दे ही दिया होगा अभी तक मन ही मन में। चलिए देख लेते हैं, हमारे पास चार ऑप्शंस हैं और एक ऑप्शन आप लोग सेलेक्ट करने की कोशिश करिए। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये Chapter 3 के एमसीक्यूज़ हैं अभी मेरे पास, कुछ एमसीक्यूज़ मैंने Chapter 3 से निकाले हैं। आंसर आप लोग लिखना शुरू कीजिए, जल्दी जल्दी और जल्दी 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 जल्दी। हाँ जी चलिए सर, तो इसका करेक्ट आंसर है A, within sixty days, ordinarily not more than sixty days. और बीच में क्वेश्चन मैं आज आपसे ऐसा भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा और उसका आंसर आप लोगों ने ही बताना है, वो होगा question of the day. So किस किस का करेक्ट आंसर था, अपने आप को थोड़ी सी शाबाशी दे लीजिए और आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखने के लिए। लीजिए sir, S Q C one require firms establish policy and procedure for the retention of engagement documentation. चलो ये आपके लिए क्वेश्चन ऑफ द डे बना देता हूँ और इसका आपको आंसर आपको देना पड़ेगा। लेट्स सी क्या होता है। और अगर आप ऐसे बहुत सारे और एमसीक्यूज गेमिफाइड मैनर में देखना चाहते हैं, एंजॉय करना चाहते हैं, तो हमारी ऐप पे भी जा सकते हैं जिसका नाम है ई डी नाइन्टी वन, और वहाँ पे एमसीक्यू का कोर्स है ऑडिट का, जिसे आप लोग परचेज कर सकते हैं। लीजिए, तो ये रहे सर आपके ऑप्शंस और इसका करेक्ट आंसर आपने बताना है। फिर से आपको लेंथ से डिफीट करने की कोशिश की जा रही है।
सोचिए सोचिए सोचिए। Ten years, seven years, six years और एट ईयर्स। आसान है बहुत ज़्यादा। इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, मैंने आपके लिए छोड़ दिया है ये क्वेश्चन ऑफ द डे। चलिए नेक्स्ट मुद्दे पे चलते हैं सर, और वो क्या है? The completion of assembly of final audit file after the date of audit report, audit report is an administrative process that does not involve the performance of new procedure but certainly involves drawing of new conclusion. An administrative process that involves performance of new audit procedure or the drawing of new conclusion. An administrative process that does not involve the performance of new audit procedure or the drawing of new conclusion or a statutory process. चलिए बताइए क्या है। ये बात तो पक्की है कि एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस है, उसमें न्यू ऑडिट प्रोसीजर नहीं लगाने होते। क्या कंक्लूजन्स निकाल सकते हैं आप? मेरे ख्याल से तो नहीं। So that involves the performance of new audit procedure, ना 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 ना, that does not involve performance of new audit procedures और the drawing of new audit conclusion. मेरे हिसाब से सी जो है वो बिल्कुल ठीक है, क्योंकि असेंबली सिर्फ एक एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस है जिसमें ना ही आपको कोई नए प्रोसीजर्स लगाने हैं और ना ही आपको कोई न्यू कंक्लूजन्स निकालने हैं, राइट। चलिए तो अब देखते हैं सर इसका आंसर क्या है। मेरे हिसाब से इसका आंसर होना चाहिए सी। आई होप आपने अपने आंसर जो है वो टाइप कर दिया है। टक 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 टक। चलिए चलिए चलिए, राइट सर, तो मेरे हिसाब से इसका आंसर सी था। आई होप आपने भी इसका आंसर जो है वो सी ही बताया था। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। Dash is bound notebook in which variety of matters observed during the course of audit are recorded. Final audit file, audit notebook, engagement documentation और ऑडिट फाइल। आसान क्वेश्चन दिया है मैंने आपको, बहुत ही आसान क्वेश्चन दिया है इस बार आपको, तो आप लोग बताने की प्लीज़ कोशिश करिए ज़रा कमेंट बॉक्स में, चैट बॉक्स में, जल्दी जल्दी से। हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ओके लीजिए, तो आंसर है इसका ऑडिट नोटबुक आंसर होना चाहिए मेरी तरफ से। देखते हैं क्या लिखा है। बहुत ही बढ़िया, audit notebook is the right answer. और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे इसी के साथ। The audit notebook is maintained by, come on guys, ये तो बहुत आसान है, बहुत। अगर ये क्वेश्चन तुमने गलत किया तो तुम मुझसे डांट खा लोगे। ऑडिट नोटबुक कौन मेंटेन करता है? ऑडिट असिस्टेंट, मैनेजमेंट, those charge with governance या नन ऑफ द अबव। हाँ जी, चलो एक ऑप्शन और देता हूँ, क्या पता वो सही हो। Engagement partner. Audit notebook is maintained by, पांच ऑप्शन दे रहा हूँ, engagement partner, audit assistant, management, those charge with governance, none of the above. बताइए बताइए बताइए। बहुत आसान है, अगर आपने सब मुझसे कोचिंग ले रखी है तो आपको तो पक्का आता ही होगा। अगर आपने बाई चांस कहीं और से भी पढ़ाई करी है तो आपको आना चाहिए। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। और अगर ये नहीं आता तो मेरी तरफ से थोड़ी सी अपनी डांट लगा लीजिएगा। आंसर होना चाहिए इसका ऑडिट असिस्टेंट।
जी लो जी लो जी, लीजिए सर, देखते हैं सर, बड़ा क्वेश्चन ये सर आपको परेशान कर सकता है क्वेश्चन ये, इसके लिए इन डेप्थ स्टडी चाहिए, इसके लिए, इस क्वेश्चन के लिए इन डेप्थ मतलब एवरेज से थोड़ी अबव चाहिए। Dash is an individual whether internal or external to the firm who has practical audit experience and a reasonable understanding of audit processes, assays, applicable law and regulatory requirement, the business environment in which the entity operates, and auditing and financial reporting issues relevant to the entity's industry. आप लोग बिना कुछ बोले ही कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए मुझे कि क्या आंसर होना चाहिए इसका, तब मज़ा आएगा। अगर हिंट दे दिए तो भाई फिर क्या फ़ायदा हुआ जीवन में, है ना। तो आप इस, इस क्वेश्चन को एज अ चैलेंज क्वेश्चन लीजिए और मुझे बताइए कि आपके हिसाब से क्या जो है इसका आंसर है, क्या आंसर आना चाहिए इसका। Guys come on come on, आप लोग बता सकते हो, थोड़ा सा एफर्ट करो। मैं बिना हिंट्स दिए पूछ रहा हूँ, मुझे पता है मैं बिना हिंट के पूछ रहा हूँ आपसे। लो जी लो, बताओ जल्दी से, बता दो भाइयों। पहला मैनेजमेंट एक्सपर्ट, दूसरा हमारे पास आया क्या ऑडिटर, तीसरा हमारे पास आया क्या एक्सपीरियंस्ड ऑडिटर, और चौथा हमारे पास आया क्या इंटरनल ऑडिटर। चलिए बताइए जल्दी से, आप लोग बताइए अब क्या होगा इसका आंसर। कम ऑन गाइस, बता दो जल्दी से भाई, बता दो बता दो। टफ क्वेश्चन लग रहा है अगर आपको तो आपने ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन ढंग से नहीं पढ़ा है। मेरे हिसाब से इसका आंसर होना चाहिए एक्सपीरियंस ऑडिटर, यानी कि पार्ट नंबर सी। ग्रेट, चलिए लीजिए सर, इसी के साथ आज का छोटा सा एमसीक्यू का सर वीडियो यहीं पे खत्म होता है। आई होप आपने इसको एंजॉय किया। क्लासेस के लिए सर आपको पता है कहाँ पे जाना है, और इन हाथियों को यहाँ से देख लीजिए। ऐसा ही आपने बनना है कि आप चलें, कोई कुछ भी बोले कुछ फर्क ना पड़े, राइट। चलिए सर, और याद रखिए sir, work hard party harder, but work hard पे ज़रा ध्यान लगाइए, पार्टी हार्डर पे ही आपका ध्यान लगा रहता है हमेशा। Right guys, I hope you enjoyed the video. अगर हाँ तो भाई लाइक देते हुए जाना। और सर बस आखिरी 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 वीडियो जल्दी आएगी, दो चार वीडियो बाद सर इस सीरीज़ को हम ख़त्म करेंगे और उसके बाद सर हम और कुछ खास सीरीज़ आपके लिए सोच रहा हूँ वो शुरू करेंगे। All the best, bye bye, take care.